Hello guys, welcome back to my channel. I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे और मैं चाहूँगी कि आप सभी अच्छे रहें। और मैं अपने CTET के बारे में बताना चाहूँगी कि मेरी strategy क्या थी जब मैंने CTET का एग्ज़ाम दिया था। तो मैं सबसे पहले यही कहूँगी कि प्रीवियस ईयर को सॉल्व करिए, क्योंकि जब मैंने अपना CTET exam दिया था तो मैंने भी प्रीवियस ईयर को बहुत सॉल्व किया था। पहले तो मेरे जो मार्क्स आते थे वो बताने लायक नहीं थे, 90 से भी कम मार्क्स आते थे, जबकि 90 मार्क्स पासिंग था जनरल वालों के लिए। तो मैं भी बहुत डिप्रेस्ड हो रही थी कि क्या कहते हैं, कैसे मार्क्स हमारे बढ़ेंगे, इंक्रीज़ होंगे। लेकिन मैंने क्या किया, डे बाय डे प्रैक्टिस करती रही प्रीवियस ईयर से, तो अपने आप ही मार्क्स बढ़ने लग गए, धीरे धीरे मार्क्स बढ़ेंगे। ठीक है, आप ये सोचेंगे मैंने फर्स्ट प्रीवियस ईयर दिया तो मेरे मार्क्स एकदम से 125 आ जाएं, तो ऐसा इम्पॉसिबल है। ठीक है, किसी के भी साथ ऐसा नहीं होता। पहले तो आपके मार्क्स जो आएंगे वो 90 से भी कम आएंगे, पासिंग मार्क्स भी नहीं आएंगे। तो इंसान क्या करता है, वैसे ही डर जाता है। लेकिन आपको डरने की बात नहीं है, आप अपना प्रीवियस ईयर सॉल्व करते रहिए, क्योंकि जो भी फेल होने का रीज़न है ना, मोहन, मैंने बहुत सारे स्टूडेंट से पूछा तो वो बस मैं बोलती थी कि आप पी वाई क्यू सॉल्व करते हैं, तो बस बहुत सारे स्टूडेंट ने मुझसे यही कहा कि मैम हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के दो सेट लगाते हैं या तीन सेट लगाते हैं। तो मैंने कहा इससे क्या होगा, दो तीन सेट से कुछ नहीं होता है, कम से कम टेन टू इलेवन सेट्स आपको लगाने पड़ेंगे, क्योंकि तभी आपको पता चलेगा कि आप कहाँ पे स्टैंड कर रहे हैं। जैसे अगर हमने हमारे पास पी वाई क्यू में कोई क्वेश्चन आया वाइगोत्स्की की, की थ्योरी से रिलेटेड, ठीक है, या पियाजे की थ्योरी से रिलेटेड, और हमारा वो क्वेश्चन रॉन्ग हो गया, तो हमें क्या करना है, कुछ स्टूडेंट्स होते हैं वहीं पे छोड़ देते हैं कि जो क्वेश्चन गलत हुआ उस थ्योरी को पूरा पढ़िए, पूरा एनालाइज कीजिए, उस थ्योरी में क्या है क्या नहीं है। इससे क्या होगा, आपका कंटेंट भी रेडी हो जाएगा और आपका जो प्रॉब्लम थी वो भी आपकी सॉल्व हो जाएगी। मैंने तो यही किया था कि जब भी मुझे अगर एक क्वेश्चन भी नहीं आता था पेपर में, तो अगर पियाजे से रिलेटेड कोई क्वेश्चन नहीं आता था तो मैं पियाजे की पूरी थ्योरी को पढ़ती थी, क्योंकि ऐसा नहीं होना चाहिए कि पियाजे से रिलेटेड मुझे ये क्वेश्चन तो नहीं आया, लेकिन अगर पियाजे से रिलेटेड कोई और क्वेश्चन आ गया पेपर में तो मैं वो भी ना कर पाऊँ। इसलिए मैंने क्या किया, पियाजे की पूरी थ्योरी को, पूरे कंटेंट को पढ़ लिया, ठीक है, जिससे कि कोई भी क्वेश्चन आए पियाजे से रिलेटेड वो छूटे ना। ठीक है, तो मैं यही कहूँगी कि आप भी ऐसी करिए और पी वाई क्यू सॉल्व करिए ज़्यादा से ज़्यादा। जैसे रही पेपर फर्स्ट की बात, तो उसमें सी डी पी आता है, ठीक है। सी डी पी जो आता है वो थर्टी मार्क्स का आता है और सी डी पी को स्ट्रॉन्ग करना बहुत ही ज़रूरी है। तो मैंने जब सी डी पी की प्रिपरेशन करी थी तो मैंने हिमांशी मैम के लेट्स लर्न चैनल से करी थी, और मैं कहूँगी आप भी वहीं से करिए। अगर आप मैराथन क्लास भी मैम की देखते हैं ना तो आप हंड्रेड परसेंट क्वालिफाई कर लेंगे बहुत अच्छे मार्क्स के। Thirty out of twenty eight marks मेरे आए थे सी डी पी में। तो मैं ये कहूँगी कि आप भी हिमांशी मैम को फॉलो कीजिए और उनने जो पढ़ाया है नोट्स बना लीजिए, अगर आपको नोट्स बनाने हैं उसके अकॉर्डिंग आप स्टडी करिए, क्योंकि उनने एक एक थ्योरी को बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन किया है। तो मैं यही कहूँगी उनकी थ्योरीज को पढ़िए आप और उसके अकॉर्डिंग अपनी strategy बनाइए।
रही नेक्स्ट बात लैंग्वेज की, तो language first and language second, दो लैंग्वेजेस आती हैं। लैंग्वेज तो बहुत सारी हैं जिनको हम चॉइस कर सकते हैं, ट्वेंटी लैंग्वेज है समथिंग, लेकिन मोस्ट ऑफ स्टूडेंट क्या करते हैं कि हिंदी इंग्लिश में ही चॉइस रखते हैं। तो मैं यही कहूँगी कि जिसमें भी आपकी कमांड बहुत अच्छी है, चाहे वो इंग्लिश हो चाहे वो हिंदी है, उसी को आप फर्स्ट लैंग्वेज चॉइस करें। क्योंकि मैंने जो, मैं भी C B S E board से पढ़ी हुई हूँ, बट मैंने जो कमांड कर, जो मेरी कमांड थी वो हिंदी में भी ठीक थी और इंग्लिश में भी ठीक थी, बट मैंने क्या किया, प्रेफर किया फर्स्ट लैंग्वेज हिंदी को, क्योंकि जो पोएट्री सेक्शन आता है फर्स्ट लैंग्वेज में वो काफ़ी हार्ड आता है। तो जो लैंग्वेज अगर हम इंग्लिश को सेलेक्ट कर लेते हैं तो लैंग्वेज काफ़ी टेक्निकल हो जाती है, क्योंकि ट्वेल्थ तक का पैसेज दे देते हैं वो, फिर लैंग्वेज काफ़ी टेक्निकल हो जाती है पोएट्री के लिए। पैसेज तो हम कर लेंगे लेकिन पोएट्री के लिए काफ़ी हार्ड हो जाती है, इसलिए मैंने फर्स्ट लैंग्वेज हिंदी को ही चॉइस किया था। तो मैं यही कहूँगी, मेरी रिकमेंडेशन यही है कि आप भी फर्स्ट लैंग्वेज को हिंदी को ही चॉइस करिए, ठीक है। तो ये भी थर्टी मार्क्स के आते हैं, लैंग्वेज फर्स्ट भी थर्टी का होता है, लैंग्वेज सेकंड भी थर्टी का आता है, लेकिन जो लैंग्वेज फर्स्ट होता है उसमें अनसीन पैसेज आता है, ठीक है। अनसीन पैसेज फिफ्टीन मार्क्स का होगा, फिफ्टीन मार्क्स की तुम्हारी पेडागॉजी होगी। तो जो अनसीन पैसेज है उसकी तो आपको प्रैक्टिस करनी ही पड़ेगी, विदाउट प्रैक्टिस कुछ नहीं होगा अनसीन पैसेज का। तो आप अनसीन पैसेज कोई भी प्रीवियस ईयर ले लीजिए, मैंने तो किरण पब्लिकेशन का लिया था, तो मैंने उसके थ्रू अपना अनसीन पैसेज को क्लियर किया। और पेडागॉजी मैंने पेडागॉजी मैंने कोई भी यूट्यूब चैनल पकड़ लें जो भी आपको अच्छा लगे, ठीक है, मैंने उसके अकॉर्डिंग पढ़ाई करी थी अपनी। और रही लैंग्वेज टू की बात, तो लैंग्वेज टू में भी मैंने ऐसे ही किया था, जो अनसीन पैसेज था फिफ्टीन, वो भी थर्टी मार्क्स की आती है, तो फिफ्टीन मार्क्स का अनसीन पैसेज था, फिफ्टीन मार्क्स की पेडागॉजी थी। जो फिफ्टीन मार्क्स का अनसीन पैसेज था वो तो मैंने प्रीवियस ईयर से ही सॉल्व कर लिया था, क्योंकि पता चल जाता है कि क्वेश्चंस कैसे आएंगे, क्योंकि जो CTET है वो रिपीटेड क्वेश्चंस बहुत देता है, ठीक है। अब आप कहेंगे बिल्कुल सेम क्वेश्चन आ जाए तो ऐसा तो पॉसिबल नहीं हो सकता ना, लेकिन उसी के जैसा क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है। तो आप प्रीवियस ईयर को बेस बनाएं और उसके अकॉर्डिंग अपनी प्रिपरेशन करना स्टार्ट करें। नेक्स्ट सब्जेक्ट है मैथ्स। तो मैथ्स भी थर्टी मार्क्स का आता है, फिफ्टीन मार्क्स की पेडागोजी होती है और फिफ्टीन मार्क्स का कंटेंट होता है। तो जो, जो मैंने अपनी प्रिपरेशन करी थी मैथ्स की, वो मैंने जो फिफ्टीन मार्क्स की प्रिपरेशन कंटेंट वाली करी थी वो उदय सर से की थी, जो यूट्यूब चैनल से, और जो फिफ्टीन मार्क्स की जो प्रिपरेशन पेडागोजी की की थी वो हिमांशी मैम के चैनल let's learn से कर ली थी, ठीक है। तो मैं यही कहूँगी कि आप भी ऐसे ही करना। मैथ्स में कुछ भी नहीं है, बेसिक्स क्वेश्चंस आते हैं, अपना कंटेंट जो भी है कंटेंट में भी बेसिक क्वेश्चन आते हैं, आप इजीली क्वालिफाई कर लेंगे क्योंकि कंटेंट भी बहुत इजी है वन टू फिफ्थ के लिए, ठीक है। नेक्स्ट सब्जेक्ट है ईवीएस। तो ईवीएस में भी थर्टी मार्क्स का आता है, ईवीएस फिफ्टीन मार्क्स का फिफ्टीन मार्क्स का पेडागोजी होता है, फिफ्टीन मार्क्स का कंटेंट होता है। तो मैं कहूँगी कि ईवीएस के लिए आप क्लास फर्स्ट टू फिफ्थ तक की एनसीईआरटी पढ़ सकते हैं, क्योंकि केवी स्कूल में तो फर्स्ट टू सेकंड तक की कोई एनसीईआरटी नहीं होती है। थर्ड से आप पढ़ना स्टार्ट कीजिए, थर्ड टू फिफ्थ तक की एनसीईआरटी आप पढ़ सकते हैं। देन और हिमांशी मैम के चैनल को लेट्स लर्न को ही फॉलो कीजिए, उसमें भी ईवीएस की मैम ने प्लेलिस्ट बना रखी है, उसको आप पढ़ लीजिए पेडागोजी को, तो बहुत ही बेनिफिशियल होगी। तो मैंने अपना CTET का एग्ज़ाम इसी के अकॉर्डिंग क्वालिफाई किया था। मैं यही कहूँगी आप भी इसी strategy को बनाइए और अपना CTET का एग्ज़ाम क्वालिफाई कीजिए। मैं ये नहीं कहूँगी जो भी मैंने यूट्यूब चैनल बनाए हैं, आप मैंने जिन भी यूट्यूब चैनल से प्रिपरेशन करी, आप भी उन्हीं यूट्यूब चैनल से प्रिपरेशन करिए। आप सेलेक्ट कर लीजिए, आपको जो भी यूट्यूब चैनल अच्छा लग रहा है आप उससे प्रिपरेशन कर सकते हैं। लेकिन ये मत देखिए कि पांच सब्जेक्ट हैं तो पांच सब्जेक्ट के लिए हम अलग अलग यूट्यूब चैनल देखेंगे, बहुत ज़्यादा भटक जाएंगे। इसलिए बस एक या दो यूट्यूब चैनल को सेलेक्ट कीजिए और उन्हीं से अपनी strategy strategy बनाइए और उन्हीं के थ्रू अपनी पढ़ाई को जारी रखिए, ठीक है। मैं यही कहूँगी प्रीवियस ईयर सॉल्व करते रहिए, क्योंकि जो भी CTET exam में क्वेश्चन पूछता है वो प्रीवियस ईयर के अकॉर्डिंग ही पूछता है। तो प्रीवियस ईयर को अपना सॉल्व करिए और जो भी मिस्टेक होती है उसे, जो भी क्वेश्चंस गलत होते हैं आपके, उसे एक नोटबुक बना लीजिए, उसमें लिखिए और फिर उन क्वेश्चंस का रिवाइज कीजिए। फिर आपके क्वेश्चंस मिस्टेक होना कम हो जाएंगे। नेक्स्ट प्रीवियस ईयर आप लगाएंगे तो उसके बाद आपके जो मार्क्स होंगे वो डे बाय डे बढ़ते ही जाएंगे। और घबराने की बात नहीं है, अगर फर्स्ट प्रीवियस ईयर में आपके मार्क्स 90 से भी कम आ रहे हैं तो कोई घबराने की बात नहीं है, धीरे धीरे आपके मार्क्स इंक्रीज होते रहेंगे। मैं यही कहूँगी अगर मेरे द्वारा दी गई इन्फॉर्मेशन इन्फॉर्मेटिव लगे तो आप मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें, जिससे कि मेरे आने वाली वीडियो जल्द से जल्द आपके पास पहुंच सके। Thank you and have a nice day.